Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Ether Classes. In today's session we will discuss about Favorskii rearrangement. So Favorskii rearrangement क्या होता है? इसमें एक कीटोन होता है, कीटोन की जो अल्फा पोजीशन है यहाँ पे एक हैलोजन अटैच होगा, यहाँ पे एक हाइड्रोजन होगा, और ये दोनों कंडीशन मस्ट है, मतलब यहाँ पे एक हाइड्रोजन भी होना चाहिए, यहाँ पे एक हैलोजन भी होना चाहिए। इसको जब हम ट्रीट कराते हैं किसी बेस के साथ NaOH in presence of water, so यहाँ से फॉर्मेशन होती है इस स्पीशीज की, double bond O. This is the intermediate. ये इंटरमीडिएट क्या शो करता है कि जो hydrogen will be abstracted by base, hydrogen will be abstracted by the base. Next step में क्या होगा, न्यूक्लियोफाइल का अटैक होगा। सो ये जो रिएक्शन है इसके अंदर क्या होता है, देखो सबसे पहले जो बेस है वो क्या करेगा, ये जो एसिडिक हाइड्रोजन इसको एब्स्ट्रैक्ट करेगा। सो यहाँ से फॉर्मेशन हुई this carbon ion की, this carbon ion will attack here and this bond will break, so there will be formation of this species. This is the intermediate. Next क्या होगा कि यहाँ पे जो वाटर है या ROH है, वो जो भी न्यूक्लियोफाइल होगा वो अटैक करेगा और उसके रिस्पेक्ट में हमारे पास में प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होगी। सो उसको अभी हम बाद में देखेंगे, उससे पहले हम देखते हैं कि X क्या हो सकता है। X हो सकता है क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, क्योंकि ये तीनों क्या है, बेटर लिविंग ग्रुप है। Nucleophile can be NaOH/H2O। अगर NaOH को लेंगे वाटर के साथ में तो यहाँ से जो प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट क्या बनेगा, एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा यहाँ से। अगर ROH लेते हैं हम NaOH के साथ में, तो वहां से जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, एस्टर। अगर अमोनिया लेते हैं तो प्रोडक्ट बनेगा amide. So with NaOH, chloroform is not used as solvent because carbene will be formed and another reaction will take place. NaOH के साथ में हम यहाँ पे CSCl3 को यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि क्लोरोफॉर्म को अगर यूज़ करेंगे तो कार्बीन की जो रिएक्शन होगी उसके थ्रू रिएक्शन प्रोसीड करेगी और उससे क्या हो जाएगी, कोई दूसरी रिएक्शन ही फॉर्म, दूसरा प्रोडक्ट ही फॉर्म हो जाएगा। सो Favorskii Rearrangement जो इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है कि रिएक्टेंट क्या होना चाहिए, कीटोन होना चाहिए जिसकी अल्फा पोजीशन के ऊपर एक साइड प्रोटॉन प्रेजेंट हो, दूसरी साइड हैलोजन प्रेजेंट हो। उसको हम बेस के साथ ट्रीट कराते हैं और यहाँ से ये इंटरमीडिएट हमें ऑब्टेन होता है।
Now Favorskii reaction को, रीअरेंजमेंट को समझने के लिए हम एग्जाम्पल लेते हैं और उसका मैकेनिज्म सॉल्व करते हैं। So this is the question. This compound is reacted with NaOH and water. So यहाँ से हमें क्या मिलता है, हमें ये प्रोडक्ट ऑब्टेन होता है OH। क्लियर? तो ये प्रोडक्ट किस तरह से बनेगा इसका हम मैकेनिज्म देख लेते हैं। ये जो रिएक्टेंट था इसमें सबसे पहले हमें क्या देखना है, जो एल्डिहाइड या जो कीटोन ग्रुप लगा है उसके दोनों साइड हमें एक तरफ एक्स ग्रुप देखना है और एक तरफ प्रोटॉन देखना है। सो यहाँ पे हो गया प्रोटॉन, ये हो गया X group halogen. Now next step क्या होगा, जो बेस है वो क्या करेगा, इस प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा। सो यहाँ पे ये प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट होगा। Now this bond will shift here and this bond will break. So there will be formation of this compound. Clear? Now यहाँ से जो this cyclopropanone intermediate, ये क्या है, Favorskii Rearrangement की कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो Favorskii Rearrangement में हमेशा साइक्लोप्रोपेनॉन की फॉर्मेशन होगी as an intermediate. Now next step क्या होगी, नेक्स्ट स्टेप होगी जो OH नेगेटिव आयन है that will further attack here. This is delta positive, this is delta negative, so this bond will shift here. So there will be formation of this compound O negative and OH. Clear? Now यहाँ से हमें क्या देखना है, यहाँ पे ये जो नेगेटिव चार्ज है इसको हम इधर शिफ्ट करेंगे तो हमारे पास में टू पॉसिबिलिटीज हैं। एक पॉसिबिलिटी है कि ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाए, मतलब ये कार्बन आयन बने। जो सेकंड पॉसिबिलिटी है वो क्या है कि ये जो बॉन्ड है ये शिफ्ट होके यहाँ पे कार्बन आयन बने। क्लियर? तो हम दोनों कार्बन आयन बना के देख लेते हैं। This is first possibility, this is second possibility. So यहाँ पे जब हम ये कार्बन आयन बनाएंगे, so CH2, this is CH negative, This is CH negative, CH2 COOH। यहाँ पे दोनों केसेस में सेम तरह का स्पीशीज हमें यहाँ पे ऑब्टेन हुआ है। क्लियर? अगर यहाँ पे हमें टू डिफरेंट डिफरेंट तरह की स्पीशीज ऑब्टेन होंगी तो हम क्या देखेंगे, मोर स्टेबल कार्बनियन देखेंगे। क्लियर? सो यहाँ से हमें दोनों कार्बनियन सेम तरह के ऑब्टेन हुए हैं, so this will be the carbanion. और उसके बाद हम क्या करेंगे, वाटर से रिएक्शन कराएंगे, वाटर अपना प्रोटॉन देगा, वो प्रोटॉन यहाँ पे अटैच हो जाएगा। So there will be formation of this compound CH2 CH2 COOH। Clear? So यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेप है वो बहुत कॉमन है। क्या करेंगे हम, जो कीटोन है उसके जस्ट बगल वाला कार्बन के ऊपर जो हाइड्रोजन है, जो प्रोटॉन है, उसको हम एब्स्ट्रैक्ट करेंगे। वहाँ से हम अटैक करा के हेलोजन वाले कार्बन के ऊपर और यहाँ से इस तरह की साइक्लोप्रोपेन इंटरमीडिएट को बनाएंगे, साइक्लोप्रोपेन और इंटरमीडिएट को बनाएंगे। उससे नेक्स्ट स्टेप में क्या है, जब OH नेगेटिव अटैक होगा तो हमें क्या देखना है कि ये स्पीशीज बनेगी ना। जो इंपॉर्टेंट स्टेप है that is formation of carbanion. अब ये जो स्टेज है इसके बाद हमें क्या देखना है कि हमें कौन सा बॉन्ड ब्रेक करना है, क्योंकि ऑक्सीजन का पास में जो लोन पेयर है, जो नेगेटिव चार्ज है, जब वो शिफ्ट करेगा तो उस टाइम पे दो तरह से बॉन्ड ब्रेक हो सकता है, 1 और 2 पाथवे से। तो जब भी हमें देखना है, जब भी ये सॉल्व करेंगे हमें क्या देखना है कि कौन सा कार्बनियन ज़्यादा स्टेबल है। जो कार्बनियन ज़्यादा स्टेबल होगा वही कार्बनियन की हम फॉर्मेशन करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, वाटर होगा, वाटर प्रोटॉन देगा और यहाँ से क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट की फॉर्मेशन हो जाएगी। नेक्स्ट क्या क्वेश्चन देखते हैं, अगर कोई साइक्लिक रिंग है, अगर इस तरह का कोई कंपाउंड है और उसमें हम Favorskii Rearrangement कराते हैं, सो वहाँ पे क्या हो जाएगा, this is N, this is 1। Now N यहाँ पे है 1 2 3 4 और 5। नाउ ये जो कंपाउंड है इसमें अगर हम n is equal to 1 लेके चलें और इसको सॉल्व करें और इसका ट्रीटमेंट हम कराएं NaOH के साथ में, तो अगर हमारे पास में इनिशियली ये रिएक्टेंट है डबल बॉन्ड O Cl, यहाँ पे हमने n is equal to 1 लिया है, इसको हमने रिएक्शन कराई NaOH के साथ। तो फर्स्ट स्टेप क्या होगी, प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्शन होगी। यहाँ पे एक प्रोटॉन है, वो ये बेस प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करेगा, this will attack here, यहाँ से क्या हो जाएगा, क्लोराइड लीव करेगा। सो यहाँ से क्या कंपाउंड बना, this will be the cyclopropanone, this is the intermediate. Now next step क्या होगी, वाटर की नेक्स्ट स्टेप क्या होगी, फिर से OH नेगेटिव अटैक करेगा, OH नेगेटिव अटैक करेगा जिस कार्बोनिल कार्बन के ऊपर, this bond will shift here. So यहाँ से बन गया ये कंपाउंड।
This is O negative and this is OH। Clear ना? यहाँ पे वो टू पॉसिबिलिटीज हैं जो हमने पहले देखी हैं। कौन से टू पॉसिबिलिटीज? कि बॉन्ड ब्रेक होगा तो किस तरह से हमारे पास में कार्बन बनेगा। तो देखो ये जो ऑक्सीजन है इसके पास जो नेगेटिव चार्ज है जब वो यहाँ शिफ्ट करेगा तो टू पॉसिबिलिटी है, या तो ये बॉन्ड ब्रेक हो नंबर 1 या फिर ये बॉन्ड ब्रेक हो नंबर 2। क्लियर? तो हम क्या करते हैं, पहले नंबर 1 जो ब्रेक बॉन्ड है उसको ब्रेक करके देखते हैं। तो ये हमारे पास कंपाउंड है, this is O negative, this is OH। यहाँ से बॉन्ड शिफ्ट हुआ, हमने इस बॉन्ड को ब्रेक किया, सो नेगेटिव चार्ज आ गया यहाँ पे। सो यहाँ से जो हमारा कार्बन आयन बना वो क्या बना, this is the carbanion, 5 membered ring बन जाएगी यहाँ से, this is the 5 membered ring. यहाँ पे हो गया नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे हो गया COOH। Clear? एक तो बना ये कार्बन आयन। सेकेंड पॉसिबिलिटी है कि हम जो सेकेंड जो मोड है वहां से हम क्या करें, कार्बन आयन की फॉर्मेशन करें, वो बॉन्ड ब्रेक करें। So this is O negative, this is OH, this. Now ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हुआ, this bond will shift here. So यहाँ से हमारे पास बन गया ये intermediate, this is negative, this is methyl, this is COOH। Now दोनों कार्बन आयन में हमें देखना है कौन सा कार्बन आयन ज़्यादा स्टेबल है। This is 3 degree carbanion. Carbanion की स्टेबिलिटी क्या होती है, 1 डिग्री सबसे ज़्यादा होता है, फिर 2 डिग्री, फिर 3 डिग्री। सो यहाँ पे कार्बन आयन स्टेबल कौन सा है, this one, second. सो ये कार्बन आयन नहीं बनेगा, ये कार्बन आयन की फॉर्मेशन होगी और नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, वाटर की रिएक्शन होगी। वाटर क्या करेगा, यहाँ पे प्रोटॉन देगा और इस तरह से हमारा जो फाइनल कंपाउंड है वो ये हमें ऑब्टेन होगा। क्लियर? तो रिंग के केस में हमने क्या देखा है कि साइक्लिक जो कीटोन है वो रीअरेंजमेंट करके रिंग कॉन्ट्रैक्शन करेंगे। पहले हमारे पास में 6 मेंबर्ड रिंग थी, अब कितनी हो गई, 5 मेंबर्ड रिंग हो गई। और इसमें हमने कार्बन आयन की स्टेबिलिटी का कॉन्सेप्ट भी देख लिया है। Now next reaction is quasi Favorskii rearrangement. So quasi Favorskii rearrangement में क्या होता है, फर्स्ट रीअरेंजमेंट जो हमने देखी थी Favorskii Rearrangement, उसमें हमने क्या किया था, कीटोन के जस्ट बगल वाले कार्बन के ऊपर जो एडजेसेंट कार्बन है उसके ऊपर क्या था, एक तरफ हेलोजन था और दूसरी तरफ एसिडिक हाइड्रोजन जो प्रोटॉन था। लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे कि यहाँ पे कोई भी हाइड्रोजन नहीं है, तो उस टाइम पे ये जो रिएक्शन है that will be quasi Favorskii rearrangement. So जब NaOH के साथ इसकी रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ से हमें क्या ऑब्टेन होता है, NaOH से OH नेगेटिव ले सकते हैं। सो यहाँ पे direct OH negative will attack here. So यहाँ से ये बॉन्ड शिफ्ट हुआ, so there will be formation of this molecule O negative OH ये हो गया X और यहाँ पे ये पूरा bulky group. Now next step क्या होगा कि ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, तो यहाँ पे हमें क्या देखना है, माइग्रेटरी एप्टीट्यूड देखना है। ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा तो ये जो बॉन्ड है पूरा, this bond will shift here and this bond will break. So यहाँ पे क्या होगा, जिस तरफ हाइड्रोजन नहीं है उसके पास और कोई भी स्कोप नहीं है, तो वो पूरा जो ग्रुप है that will attack on the carbon having the halogen और हेलोजन वहां से लीव करेगा। सो यहाँ से क्या बना, this is the final product, COOH, यहाँ पे two group, this will be the final product. Clear. यहाँ पे SN1 reaction नहीं होगी क्योंकि positive charge near this group, इसके जस्ट बगल में पॉजिटिव चार्ज है, जैसे इसके बगल में यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज स्टेबल नहीं है, तो यहाँ पे SN1 reaction नहीं होगी। तो यहाँ पे रिएक्शन होगी SN2। और हम क्या बोल सकते हैं, अगर ना यहाँ पे जो SN2 reaction है वो कहाँ पे फास्ट होगी, यहाँ पे इस तरह से CH2X। तो हमारे पास भी यही केस है, यहाँ पे SN2 reaction क्या होगी, फास्ट होगी। उसके बाद इसमें SN2 reaction होगी CH2X then CH3I SN2। Clear. So यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है कि नो हाइड्रोजन वाला जो पोर्शन है that will completely attack on the carbon having the halogen और halogen will leave, so there will be formation of this product. अब एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Suppose this is the question, cyclohexene है, यहाँ पे क्लोरीन की अटैचमेंट है, this is the ketone group and here is the phenyl group. Now इसको हमने ट्रीट किया है NaOH के साथ में और वाटर के साथ में। सो यहाँ पे क्या प्रोडक्ट फॉर्म होगा। सो फर्स्ट स्टेप क्या होगी, पहले हम क्या चेक करते हैं कि अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं। यहाँ पे ये जो कार्बन है इसके पास में कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, मतलब कोई भी हाइड्रोजन नहीं है। तो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, OH नेगेटिव का अटैक करेंगे। यहाँ पे ये Quasifavorskii Rearrangement का एग्जाम्पल है। नाउ ये कंपाउंड यहाँ पे फॉर्म हुआ O negative OH, इसको हम PH लिख लेते हैं, this is Cl। Now next step क्या होगा, ये बॉन्ड यहाँ आएगा और जिस साइड में कोई हाइड्रोजन नहीं थी वो पूरा बॉन्ड वाला जो पूरा जो कंपाउंड है, पूरा मॉलिक्यूल है, वो यहाँ पे अटैक करेगा और this Cl will leave, so there will be formation of this compound.
यहाँ पे आ गया PH और यहीं पे आ गया COOH। So this is the product.